पूर्वी beauty and fashion में आपको स्वागत है मैं हूँ उत्पन चौधरी आज हम बात करेंगे आखों के नीचे काले घेरे क्यूं हो जाते हैं कि इसके कारण और बचाओं के तरीके मैं आपको बता रहा हूं आखों के नीचे पढ़ने वाले काले घेरे एनी डार्क सर्कल्स आपके चेहरे की खुबशूर्टी बिगार सकते हैं अक्सल लोग देर रात तक जागने बहुत ज्यादा मोबाइल फोन का इस्तेमाल और तनाव जैसे कारणों को डार्क सर्कल्स के साथ जोड़ते हैं कारण पहला इंसुलेन प्रत्रूत के कारण सरीर में सुगर का लेवल बढ़ने से इंफलमेशन और तोचा कारण बदलने की समस्या हो सकती है जो आँखों के निचे डार्क सर्कल्स का का रन बन सकता है दूसरा है हाई कोटिस को लेवल लगातार तनाव लेना और कोटिसल्स का बढ़ना आँखों के नीचे की नाजुक स्कीन को कमजोर कर सकता है जिससे बिलेट ultrales बहुत ज्यादा दिखाई देते हैं और आँखों क पे नीचे काले घेरे आने लगते हैं। तीसरा, सूरज के संपर्क में आना। सूरज के हानिकार यूबी किरने, तोचा में कोलेजन बढ़ाने का काम करती हैं, जिससे आखों के नीचे का छेत्र पतला हो जाता है, और काले घेरे दिखाई देने लगते हैं। चोथा, आखों की इलर्जी, आखों में इलर्जी के कारण भी आखों के नीचे आसपास के छित्रों में जलन और सूजन की समस्या बढ़ सकती हैं। जिससे ब्लेट बेसल्स ज्यादा नजर आने लगते हैं और डार्क सरकल्स की समस्या बढ़ जाते हैं। नीद में कमी, अप्रयाप्त नीद के कारण भी आखों के आसपास ब्लेट बेसल्स बढ़ जाते हैं जो डार्क सरकल्स का कारण बन सकते हैं। छटा एनेमिया, शरीर में आइरेन की कमी से एनेमिया की समस्या हो सकते हैं। जिससे आपके टिशू तक ऑक्सीजन का कम मत्रा में पहुंचता है और आखों के नीचे डार्क सरकल्स का कारण बनता है। सात्मा, बहुत ज़्यादा स्क्रीन समय लब में समय तक स्क्रीन पर रहने से आखों के तनाव और ठकान हो सकती है। जिससे आखों की रगड़ बढ़ जाती है और संभवित रूप से काले घ्रों का निर्माण होने लग रहा है। आखों के नीचे कालापन कैसे दूर करें। तुम्हें बता रहा हूं, योग या ध्यान जैसे गरपधियों की मदद से तनाव के इस तरको कम करने की कुछिस करें, ताकि उच कोटीसोल इस तरके कारण होने वाले आँखों के नीचे के घिरे काले घेरों को कम करने में मदब मिल सकता है. आँखों के नीचे डार्ग सरकर्र का कारण वितामेन्ट की कमी है जो आप डॉक्тор की सलाब पर वितामेन दी 3 सप्लीमेंट भी ले सकते हैं. नीम की कमी के कारण होने वाले आखों के नीचे काले घ्रों को कम करने के लिए रोजाना साथ से आठ घंडे की नीद लेने का टार्गेट बनाए रिफाइन कारभोहाइड्रेट का सेवन सीमित मत्रा में करने से बिलट सुगर के इस्तर को इस्तिर करने और इंसुलीन पित्रीत को कम करने में मदद मिल सकती है यसे आखों के नीचे काले घ्रों में सुधार हो सकता है इस्क्रीन टाइम के संपर को सीमित करें खास कर सोनी से पहले आखों के तनाव को कम करने और नीन की गुडबता में सुधार करने में मदद मिल सकती है कोजिक एसिट, बिटामिन C, नियसिनमाइड और एलोबेरा जैसे तत्तों से उक्त क्रीम को अपने आखों के नीचे लगाने से डाक सरकल को कम करने में मदद मिल सकती है तो यह था हमारा आज के वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जुरूब बताएं धन्यवाद